नमस्कार दोस्तों, अगर आप भी मूँ के छालों से परिशान हैं तो हमारा ये वीडियो जरूर देखिए दोस्तों मूँ के छाले एक काम समझ्या है पर हम कुछ घरिली उपाय करके मूँ के छालों से मुक्ति पा सकते हैं सबसे पहले तो जानते हैं कि ये छाले होते क्यों हैं अगर आप बहुत जादा तीखा या मतालेदार खाना खाते हैं तो आपको मूँ के छाले हो सकते हैं या फिर बहुत जादा गर्म खाना खालेने से भी छाले हो जाते हैं अगर हमारे शरीर के अंदर विटामिन B कॉंप्लेक्स की कमी है तो उस वज़र से भी मूँ में छाले हो सकते हैं तो चलिए जान लेते हैं कुछ घरेलू नुसके जिन्हें अपना कर आप मूँ के छालों से छुटकारा पा सकते हैं पहला उपाय है हल्दी एक गिलास पानी में एक चम्मच हल्दी पाउडर मिला ले और उसे गर्ण कर ले गर्ण करने के बार आप उस पानी से खुला करें ऐसा करने से आपके मूँ के छाले बहुत ज़ली ठीक हो जाएंगे शहद और इलाइची आप इलाइची को पीस कर उसका पाउडर बना ले और उसमें थोड़ा सरशहद मिक्स कर ले अब उस पेश्ट को आप अपने मूँ के छालो पर लगाएं इससे आपके मूँ के छाले ठीक होने लगेंगे अगर आप ये उपाय दो-तिन दिन तक करते हैं तो आपको मूँ के छालो से मुक्ति मिल जाएगी धनिया के पत्ते आप हरे धनिया का रस निकाल ले और उसे अपने मूँ के छालो पर लगाएं इससे आपके मूँ के छाले पुरी तरह से ठीक हो जाएंगे चमेली का पत्ता आपके छालो के लिए बहुत अद एक फायदे मंद है दोस्तों आपको चमेली के पूल का नहीं बलकि चमेली के पत्ते का इस्तमाल करना है चमेली के पत्ते को पीस कर उसका रस निकाल ले और उसे छालो पर लगाएं इससे आपके छाले कम होने लगेंगे अम्रूत के पत्ते आप अम्रूत के पत्तों को भी पीश कर उसका रस छालों पर लगा सकते हैं इससे भी आपको अपने छालों से छुटकारा मिल जाएगा एक सबसे आसान उपाय है मूँ के छालों से छुटकारा पाने का आइस क्यूब आप आइस क्यूब को अपने मूँ के अंदर छालों पर रखें ऐसा आप दिन में चार या पांच बार करें अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके छाले बहुत जल्दी ठीक होने लगेंगे तुलसी का पत्ता दोस्तों आप तुलसी के पत्ते का रस निकाल कर अपने छालों पर लगा सकते हैं या ऐसे ही तुलसी के पत्तों को चबाने से भी अराम मिलेगा नार्यल पानी या भी आपके मूँ के छालों के लिए फायदे मन रहेगा नारियल पानी पीने से हमारे पेट को खंड़क मिरती है जिसकी वज़त से आपके छाले बहुत ही जल्दी ठीक होने लगते हैं तो दोस्तों ये तो थे कुछ घरीली उपाय जिनका इस्तमाल करके आप अपने मूँ के छालों को ठीक कर सकते हैं